इतनी लंबी हाथ है जो षड्यंत्रकारी है, आवाज दबाने का प्रयास कर रहे हैं, लेकिन ये भक्त, ये संत समाज जहां है, आवाज नहीं दबा पाओगे। और अखाड़ा परिषद का कथित फर्जी संतों की सूची खारिज हो गई तो खारिज हो गई। और अंतिम पांचवा, और बता देना चाहता हूं, ऐसा नहीं यहां मंच पे बोल दिया संत समाज ने, संत महासभा ने घोषणा कर दिया कि खारिज, तो उसको सोचेंगे कि फिर अगर दोबारा संतों के खिलाफ फर्जी शब्द का प्रयोग किया अखाड़ा परिषद ने, तो याद रखना संत महासभा उनको कानूनी ही तरीके से खींच के लाएगी, छोड़ेगी नहीं। इसलिए हम कुछ नहीं, सिर्फ खारिज कर रहे हैं और ये बता रहे हैं कि अब तुरंत रुक जाइए। संतों के खिलाफ राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय षड्यंत्रों को बेनकाब करने के लिए पूरे देश में आप देखो संतों को Jail में डाल दिया जा रहा है, 4-4 साल से जमानत नहीं मिल रहा है। 1 नवंबर 2017 से नोट कर लो और सरकार भी नोट कर ले, 1 नवंबर 2017 से संत महासभा द्वारा संत बचाओ यात्रा निकाली जाएगी। किसी संत के साथ अन्याय नहीं होने दिया जाएगा। 1 नवंबर के पहले सरकार कान खोलकर सुन ले, हमारे संतों को अगर Jail से बाहर नहीं निकाल दिया गया तो 1 नवंबर से संत महासभा याचना नहीं करेगी। उसके बाद याचना नहीं होगा, संघर्ष महाभीषण होगा। अब लड़ाई यार पार की होगी। इसी और याद रखना, कई बार आरोप लग जाए तो बापू के लोग हैं, ये तो इनके लोग हैं, अरे सब परमात्मा के लोग हैं।
और परमात्मा भी बापू के हैं, हम बापू के हैं, बापू हमारे हैं। ये छांट देखो, कमजोर करने का एक तरीका होता है, किसी को कैसे गुट में बांट दे। मैंने नीलम जी से कहा कि नीलम देखो ऐसा है, नीलम ने कहा कि हमने कहा कि सबको भगवा पहनाओ टोपी। वो एक लड़का था, वो बदमाश है, उसने गलती कर दिया, टोपी का 5000 ऑर्डर दिया था, उसने किया नहीं। हमसे बड़ी बड़ी, एक तो आके बाबाओं के पास ये भक्त ही फंसाते हैं, सच्चाई तो ये है, सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है। और बेचारे बाबा तो सीधे साधे हैं, वो भक्त जो आएगा वो ऐसी बातें कर देगा कि स्वामी भी सोचता चल यार ठीक है, और गलती भी करके पैर पकड़ लेगा तो स्वामी कहेगा चलो बच्चा है, वो बच्चे में ही बाबा गच्चा खा जाता है। मैंने कहा कि टोपी में संत महासभा सब पे लिखवाना, 5 दिन पहले से ऑर्डर दिया और फोन ही नहीं उठा। सबसे बड़ी बात है फोन ही नहीं उठा। नीलम को कहा, बोले गुरुजी फोन ही नहीं उठाता, स्वामी जी क्या करें? तो बड़ी समस्या है, फोन ही स्विच, जब सब कुछ नहीं होता है फोन बंद कर ले। अब बाबा जी किसको फोन करें, अब बताओ। तो अगले बार से देखो, मैं इसलिए नहीं कह रहा हूं, वही बच्चा है, हो जाता है, उसकी समस्याएं होंगी, कोई गलत नहीं होता। हमें ऐसे लोगों को सामने लाना है जो वास्तव में सीरियस होकर काम करें, क्योंकि मजाक वाली बात नहीं है। Jail में कोई सिर्फ एक संत, एक व्यक्ति विशेष संत Jail नहीं है। जब एक संत Jail में है मतलब तुम्हारी संस्कृति Jail में है। उस संस्कृति की रक्षा के लिए, उस संस्कृति के बचाने के लिए अगर तुम झूठ बोलते हो, उस संस्कृति बचाने में अगर झूठ बोलते हो, अगर तुम बहानेबाजी करते हो, तो निश्चित रूप से संत तो छोड़ दो, परमात्मा भी तुझे माफ नहीं कर सकता। इसलिए हमें ऐसी टीम बनानी होगी जो तन मन धन से सहयोग करे। 1 नवंबर से पूरे देश में यात्रा निकलेगी, सबके सर पे भगवा होगा, सब पे संत महासभा लिखा होगा, और संत महासभा Jail में संतों को छुड़ा के लाएगी और तब तक चैन से नहीं बैठेगी जब तक संतों को उसका अधिकार न दिला दे। तो आप सभी ज्ञापन से सहमत है तो ओम का उच्चारण करें। ओम। मैं आपको बताना चाहता हूं, ये संत महासभा, आप देखो पूज्य संत चरण बैठे हुए हैं, ये सिर्फ संतों का नहीं, संतों का मतलब ये नहीं, संत में सब है, चाहे सदगृहस्थ हो, चाहे शिष्य, गुरु शिष्यों को मिला के संत महासभा बनी। और अखाड़ा परिषद का अस्तित्व 1956 में आया। अखाड़ा परिषद का तो रजिस्ट्रेशन भी नहीं है महाराज। अब बताओ फर्जी हम है कि तुम हो भाई?
किसी का रजिस्ट्रेशन नहीं। आप ये देखो, एक व्यक्ति का रजिस्ट्रेशन नहीं है, तुम गांजा चिलम खींचते हो, अरे वाह तुम तो संत हो गए भाई। ये ठीक किसी ने कहा है? रामचंद्र कह गए सिया से एक दिन कलयुग आएगा और हंस चुगेगा दाना तिनका कौआ मोती का। वो देख रहे हैं घोर कलयुग आ गया, बताओ। खैर मैं उनको भी नहीं, उनको भी पूज्य संत कह रहा हूं, चल ठीक है, लेकिन अब छेड़ना मत दोबारा, वरना अब छोड़ेंगे नहीं। एक बार की गलती को छोड़ दिया, दोबारा नहीं। ये सूची खत्म हो गई तो खत्म हो गई। इन्हीं चंद शब्दों के साथ ज्यादा न बोलते हुए हम चाहते हैं कि हर प्रदेशों में, हर जिलों में संत महासभा की टीम आप बनाएं और पूरे संत महासभा के नेतृत्व में जितने संत चरण बैठे हैं, हमारे पहाड़ी बाबा भी आए हैं, और सूची दो ना यार, इन संतों का भी नाम बोलो है क्या? क्या तुम लोग ढीला मत रहो भाई, इसीलिए दुश्मन हावी हो जाता है। आप स्मार्ट बनो, हर काम बाबाओं को ही करना पड़ता है। स्वामी देव जी महाराज कामाख्या मंदिर गुवाहाटी से आए हुए हैं। स्वामी रामा भाई जी देखो ये मौन व्रत पे है, कहाँ है, कहाँ है रामा भाई जी, इधर आइए आगे। और आज देखो ये रामा भाई बहुत अच्छे संत, और काफी समय से, कितने दिन से व्रत में आए, कै साल से? 6 महीने से। और आज मैंने जो धर्म संस्कृति की बात कही है, मौन होने का समय नहीं है, ये बोलने का है। एक संत और संस्कृति जेल में है और आप मौन है, ये हम बर्दाश्त नहीं करेंगे। न संत महासभा करेगी, न भक्त महासभा करेगी। इसलिए आज अपनी अभिव्यक्ति को बोलेंगे सबके सामने। क्यों भाइयों? ये भक्तों का आदेश है, मतलब संत महासभा का आदेश है, मतलब बापू का आदेश, और उसका पालन हरिओम बोल के शुरुआत करेंगे। तो रामा भाई जी, स्वामी पूज्य स्वामी चिन्मयानंद जी महाराज जी, हमारे राष्ट्रीय उपाध्यक्ष संत महासभा के, हमारे पताल बाबा जी जो महासचिव महासभा के, श्रीमान अरविंद जी गुप्ता सनातन संस्था अखिल भारतीय प्रांत, स्वामी दाना शाह जी महाराज भगवान वाल्मीकि आश्रम से आए हैं लुधियाना से, स्वामी दयानंद जी अध्यक्ष गंगा बचाओ आंदोलन, महंत दिलीप नाथ जी महाराज गोरखनाथ से, गोरखपुर से, श्रीमान पंडित अजय गौतम जी महाराज, ये भी बेचारे देखो महाराज बहुत कम नहीं, ये भी बेचारे फ्री में गाली सुनते हैं और गाली देते हैं हमारी तरफ, कोई लाभ नहीं, लोभ लालच, बस हिंदुत्व जहां पे है वहां खड़े हो जाते हैं, टिक जाते हैं। आप ये मत समझना कि बहुत लोग TV पे आते हैं तो उनको बड़े कुछ मिल जाता नहीं है। हिंदुत्व के लिए बहुत लोग पागल है, मैं आपको बता रहा हूं, जो आपके लिए लड़ते हैं। स्वामी पूज्य स्वामी कल्याण देव जी महाराज, इनकी तबीयत खराब थी, इनके सर पे एक ईंट गिर गया था कुछ दिन पहले, तो बोले स्वामी जी सर में बहुत दर्द हो रही है। हमें क्या हुआ? तो ईंट गिर गया। मैंने कहा अच्छा, कल तक तो गिरा नहीं था। बोले नहीं कल गिरा। मैंने कहा जांच कर लो कहीं अखाड़ा परिषद ने तो नहीं गिरा दिया। हमने ठीक से देख लो कोई अखाड़ा परिषद वाला छत पे न बैठा हो, फेंक दिया हो। ये ध्यान देने वाली बात है। हमें एक से खतरा नहीं, आगे पीछे ऊपर नीचे देख लो। जब दुश्मन लड़ाता है तो अपने में ही लड़ाता है। इतिहास गवाह है, हम युद्धों में कभी नहीं हारे। हिंदुओं का इतिहास है, युद्धों में कभी नहीं हारे, हम डरते छल छंदों से। युद्धों में कभी नहीं हारे, हम डरते छल छंदों से। हर बार पराजय पाई है अपने घर के जयचंदों से। सावधान होना होगा जयचंदों से। तो सभी पूज्य संत भी हैं, इन्हीं के चंद शब्दों के साथ अपनी वाणी को विराम देता हूं। धर्म की, धर्म की। नीलम, हाँ देखिए नीलम बहन है, नीलम दुबे जी, वो भी देखो मीडिया प्रभारी है और देखो भगवा पानी है, बस जल्दी रंग ही चुकी है। और हमारे अजय भाई पटेल जी भी संत हैं और बहुत ही लगन से लगे। ये वहां कहाँ थे आप? नहीं, वो पूना में थे। आज जब मैं फोन गया, ये बेचारे वो छोड़ करके सब कुछ आए। तो ऐसे बताओ, जो लोग लगे हुए हैं मिशन के लिए, संत के लिए और संस्कृत के लिए, वो कोई एक संत के लिए नहीं लगे। तो हमें आवश्यकता है इस बात की कि हमें उस पर काम करें। धर्म की, और तेज बोलो तब जय होगा। धर्म की। अच्छा ध्यान देना, अगले बार टोपी पे दोनों तरफ संत महासभा लिखा होना चाहिए। पूरे देश में जब भगवा पहन के चलेंगे एक क्रांति होगी। धर्म की, अधर्म का पूरा नाश हो, अधर्म का कहीं थोड़ा सा भी न बचे, अधर्म का प्राणियों में, प्राणियों से पहले हिंदुओं में बोल देता हूं, हिंदुओं में, हिंदुओं में, विश्व का, विश्व का, भारत का, भारत का भी कल्याण हो, भारत का। हर हर महादेव। धन्यवाद। हरिओम।